हेलो फ्रेंड, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में मैं आप लोगों को कृषि विज्ञान से संबंधित मुख्य परीक्षा के लिए एक प्रश्न का उत्तर कराने वाली हूँ। ये उन सारे स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो जाएगा जो JPSC की तैयारियों में लगे हैं। आज आज की क्लास में जो टॉपिक मैंने लिया है, इसे मैंने मुख्य परीक्षा, JPSC के मुख्य परीक्षा के प्रश्न पत्र छह से लिया है, जिसमें आप लोगों को कृषि विज्ञान पढ़नी है। और जो प्रश्न इससे मैंने बनाया है वो प्रश्न है, झारखंड में जलवायु परिवर्तन ने फसल प्रतिरूप को किस प्रकार से प्रभावित किया है? जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में जलवायु अनुकूलन फसलों के क्षमता और चुनौतियों का वर्णन कीजिए। यह आज का प्रश्न है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और इसके आंसर को लिखने में मैंने इसके तीन भाग किए हैं। पहला भाग जो है भूमिका का, दूसरा भाग मुख्य भाग और तीसरा भाग जो है वो निष्कर्ष का है। चलिए सबसे पहले हम लोग भूमिका को पढ़ते हैं। झारखंड मूलतः एक कृषि प्रधान राज्य है। राज्य की कृषि सामान्यतः परंपरागत ढंग से की जाती है और कृषि जीवन निर्वाह प्रकृति की है। झारखंड में जो कृषि है, अर्थव्यवस्था का एक प्रमुख साधन है कृषि, और कृषि जो की जाती है वो जीवन निर्वाह प्रवृत्ति की होती है। ऐसा नहीं है कि व्यवसाय का रूप धारण कर ली है और निर्यात किए जा रहे हैं अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग देशों में। और परंपरागत ढंग से यहाँ कृषि की जाती है। कृषि के देखिए ये विशेषता है झारखंड की, क्या कौन-कौन सी है विशेषता? तो अर्थव्यवस्था का सबसे प्रमुख साधन है कृषि। दूसरा है कि जो कृषि है वो जीवन निर्वाह प्रवृत्ति की है। और तीसरा जो है वो है कि यहाँ पर जो कृषि होती है वो परंपरागत ढंग से की जाती है, बहुत ज़्यादा नई तकनीकों का प्रति प्रयोग नहीं किया जाता है। तो झा और झारखंड की जो कृषि है वो मानसून पर निर्भर है, ठीक है ना, वर्षा पर निर्भर है, क्योंकि ऐसी बहुत बहुत कम नदियां हैं, ना के बराबर ऐसी नदियां हैं जिसमें वर्ष वर्ष भर, सालों भर जल बना रहता है, जिस कारण से सिंचाई करना मुश्किल हो जाता है। नहरों की कमी है, तालाबों की कमी है। प्रयास किए जा रहे हैं कि तालाबों के द्वारा वर्षा के जल को तालाबों के द्वारा सिंचित किया जाए, पोखरों के द्वारा या फिर डोभा के निर्माण के द्वारा सिंचित करके वर्षा के जल को उनसे सिंचाई की जाए। सरकार के द्वारा समय समय पर बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं, मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार किए जा रहे हैं, उर्वरकों का भी, उर्वरक में, कीटनाशकों में भी सब्सिडी दी जा रही है किसानों को, जिससे कि उन पे अतिरिक्त बोझ ना हो और वो सही तरीके से कृषि कर सकें। तो खाद्य फसलों में चावल की प्रधानता है, धान ज़्यादा उपजाए जाते हैं, जिसकी कुल बुआई वाले क्षेत्रफल के 60% भाग पर खेती की जाती है। सबसे ज़्यादा बुआई किसकी की जाती है? तो चावल की की जाती है। और जितना बुआई किए जाने वाला कुल क्षेत्रफल है उसका 60% भाग पर चावल का ही बुआई किया जाता है। लघु और सीमांत कृषि जोत मौसमी संबंधित अनियमितताओं के प्रति अत्यधिक संवेदनशील है। जो लघु और सीमांत जो कृषि जोत है वो मौसम का अनियमितता, अलग-अलग मतलब कई बार कई वर्ष ऐसे होते हैं जिसमें वर्षा जो है अपेक्षाकृत बहुत कम होती है। बहुत सारे ऐसे ज़िले हैं झारखंड के जो सूखाग्रस्त जिनको घोषित कर दिया जाता है, तो वर्षा में अनियमितता होता है, तो इस, इससे कृषि जो है वो प्रभावित होती है। वर्ष 2018-19 एवं 2019-20 में कृषि गतिविधियों में देशव्यापी स्तर पर गिरावट परिलक्षित होता है और झारखंड में भी यह स्थिति हुई है। चूँकि कृषि के कार्य जो हैं पूरे भारत में ही इसकी गतिविधियों में गिरावट देखी गई है और झारखंड में भी कृषि से संबंधित जो गतिविधियां हैं उसमें गिरावट दर्ज की गई है। 2017-18 की तुलना में खरीफ एवं रबी दोनों फसलों में गिरावट देखी गई है। वर्ष 2017-18 में धान के कुल फसल क्षेत्र तथा उत्पादन क्रमशः सत्रह सौ पैंतीस हज़ार हेक्टेयर और पाँच हज़ार एक सौ नौ हज़ार हेक्टेयर की तुलना में 2019 से 20 में यह क्रमशः तेरह सौ अड़तीस हज़ार हेक्टेयर और उनतीस सौ इक्यानवे हज़ार टन रहा। तो ये जो आंकड़े हैं ये आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019-20 के आधार पर है। इसी प्र, ये धान के हो गए ये आंकड़े। इसी प्रकार से गेहूं का कुल फसल क्षेत्र तथा उत्पादन 2017-18 में क्रमशः दो सौ इक्कीस हज़ार हेक्टेयर और चार सौ सत्तर हज़ार टन की तुलना में 2018-19 में क्रमशः एक सौ चौंसठ हज़ार हेक्टेयर एवं तीन हज़ार टन रहा है। तो फसल क्षेत्र और उत्पादन में गिरावट के कारणों में वर्षा की कमी काफ़ी महत्वपूर्ण रही है। वर्षा की कुल कमी 2018 में 28 प्रतिशत जबकि 2019 में 21 प्रतिशत रही। तो ये अब वर्ष अनियमितता थी, परिवर्तन हो रहा है जलवायु का, तो इसका प्रभाव जो है वर्षा पर भी पड़ता है और वर्षा का एकदम डायरेक्ट प्रभाव जो है वो कृषि पर पड़ता है। तो और कृषि के कार्य जो हैं अगर सही तरीके से नहीं किए जाएं तो जो फसल है जिस पर जीवन निर्भर है तो उसके उत्पादन क्षमता में भी कमी आ जाती है। तो फसल प्रतिरूप पर जलवायु परिवर्तन का प्रभाव, अब फसल पर जलवायु परिवर्तन का कौन कौन सा प्रभाव पड़ता है, अब चलिए उसको देखते हैं। तो जलवायु परिवर्तन के फसलों पर प्रभाव, तो फसलों के उत्पादन पर प्रभाव पड़ता है। वर्षा आधारित फसलों के उत्पादन में कमी आ जाती है। थोड़ा सा डिटेल में हम लोग यहाँ जानते हैं। जलवायु परिवर्तन के कारण उच्च तापमान और बदलते वर्षण प्रतिरूपण विभिन्न फसलों के उत्पादन प्रतिरूप को गंभीर रूप से प्रभावित करता है। तो जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है इस कारण से तापमान में भी वृद्धि हो रही है और वर्षा में भी परिवर्तन होता रहता है। किसी साल वर्षा ज़्यादा हो जाती है, किसी साल वर्षा कम हो जाती है, तो इसका प्रभाव जो है वो फसल पर देखने पर मिलता है। झारखंड का अनाज उत्पादन जलवायु परिवर्तन के प्रति अभेद्य है, इसकी वजह से, माफ़ कीजिएगा, सुभेद्य है, अभेद्य मैंने कह दिया, उल्टा कह दिया। तो झारखंड का अनाज उत्पादन जलवायु परिवर्तन के प्रति सुभेद्य है, इसकी वजह से गेहूं, चावल, तिलहन, दालें, फल और सब्जियाँ जैसी प्रमुख फसलों में बीते वर्षों में उत्पादन में कमी देखने मिली है। क्योंकि परि, जलवायु परिवर्तन का प्रभाव विभिन्न फसलों पर पड़ा है और इनके उत्पादन में कमी देखी गई है। अध्ययन में ये पाया गया है कि बाजरा, ज्वार और मक्का जैसे अनाजों का उत्पादन चरम मौसमी दशाओं के प्रति अति अति अधिक अनुकूल होते हैं। जो मौसमी दशाएँ हैं दशा, दशाएँ हैं, यानी कि जो परिवर्तन हो रहा है तो उसके अनुकूल होती हैं कुछ फ़सलें। उसमें कौन कौन सी फ़सलें आती हैं तो ये बाजरा, ज्वार और मक्का होता है। तो जलवायु में साल दर साल परिवर्तन के कारण इस प्रकार की फ़सलों के उत्पादन में कोई खास परिवर्तन नहीं होता है। जलवायु जो परिवर्तन होता है तो ये जो फ़सलें जिसका नाम मैंने बताया, बाजरा है, ज्वार है, मक्का है तो इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता। ऐसा नहीं कि अगर बारिश नहीं हुई तो बहुत ज़्यादा मतलब प्रभाव पड़ा कृषि पर। ऐसा प्रभाव अधिकतर धान गेहूँ पर पड़ता है। तो खास परिवर्तन नहीं होता है। आमतौर पर सूखे के दौरान थोड़ी गिरावट आती है। कभी कभी ऐसा देखा गया कि जब सूखा अगर पड़ा तो इन सारे फ़सलों में कुछ गिरावट आई। हालाँकि झारखंड के प्रमुख फ़सल चावल के उत्पादन में चरम मौसमी दशाओं के कारण बड़ी गिरावट आती है। जो चावल जो है, अगर मौसम में, अगर बारिश अगर सही तरीके से नहीं होती है तो चावल का उत्पादन सही तरीके से नहीं होता है और इसमें ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। तो इसके उपाय भी हम लोग सुझाएँगे कि किस तरीके से किसान को कृषि करनी चाहिए ताकि इस तरीके की समस्या से निपट सके। यद्यपि अधिकांश फ़सलों के उत्पादन में कमी आती है, लेकिन जलवायु परिवर्तन में सोयाबीन, चना, मूंगफली, नारियल और आलू जैसी फ़सलों की उपज में सुधार करने में मदद मिल सकती है। अगर इन सारे फ़सलों को लगाया जाए तो अच्छा लाभ मिल सकता है। जलवायु अनुकूल फ़सलों की क्षमता, अब हम लोग इसको क्षमता को जानेंगे। तो जल जलवायु अनुकूल फ़सलें चरम मौसमी दशाओं के प्रति अनुकूलन के माध्यम से जलवायु परिवर्तन के खतरों को कम करने में मददगार साबित होती हैं। तो वैसी फ़सलें जो जलवायु परिवर्तन के अनुकूल हैं, जलवायु परिवर्तन होते हैं तो उनमें खास प्रभाव नहीं पड़ता है। तो ये परिवर्तन के खतरों को कम करने में बहुत ही मददगार साबित होती हैं। निम्नलिखित सस्य विज्ञान प्रबंधन प्रथा, प्रबंधन प्रथाओं के माध्यम से जलवायु जोखिम को कम किया जा सकता है। जलवायु जोखिम को किस तरीके से कम किया जाएगा तो ये हम लोग जाने, कुछ यहाँ उपाय सुझाए गए हैं। तो अंतर एवं बहुफसली कृषि पद्धति और फ़सल चक्रण को अपना करके, जैसे कि अलग अलग फ़सल को बोया जाएगा अलग अलग मतलब या फिर एक साथ ही कुछ दूसरे फ़सल बो जाएँगे, कुछ दूसरे फ़सल बो जाएँगे तो थोड़ा अंतर करके, ऐसा नहीं कि केवल धान ही बो दिया गया, केवल गेहूँ ही बो दिया गया, ऐसा नहीं। अगर उसके साथ साथ जो फ़सल लगने वाली होती है तो उसको भी लगाया जाए, ताकि अगर एक फ़सल पे अगर प्रभाव पड़े पड़े तो दूसरा फ़सल जो है तो उस प्रभाव को कम करे। तो इस तरीके से फ़सल चक्रण या अंतर और बहुफसली कृषि पद्धति को अपनाया जा सकता है।
गैर कृषि गतिविधियों की ओर स्थानांतरण तो जो गैर कृषि गतिविधि है उसके उसकी तरफ़ भी स्थानांतरण किया जा सकता है। बीमा कवर को भी जैसे कि फ़सल बीमा जो है वो लेनी ज़रूरी हो जाती है क्योंकि अगर कृषि हो रहे हैं, कृषि वर्ष, किसी वर्ष अगर बारिश नहीं हुई, अच्छी बारिश नहीं हुई तो किसानों के पास वो उस फ़सल का बीमा हो ताकि उनको उस बीमा से उनको लाभ मिल जाए, उनको बहुत ज़्यादा हानि नहीं सहनी पड़े। इससे क्या होता है कि बहुत सारे किसान जो हैं वो आत्महत्या का रास्ता अपना लेते हैं क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा हानि हो जाती है। पैसे की भी हानि होती है, फ़सल की भी हानि होती है, समय का भी बर्बादी होता है। लेकिन हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, एक फ़सल ख़राब हुआ, दूसरी फ़सल लग जाएँगे। इसके लिए बहुत ही अच्छा वो विकल्प होता है बीमा कवर कराना। सौर पंप, ड्रिप सिंचाई और स्प्रिंकलर जैसे उन्नत तकनीक को बढ़ावा देना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये कीट प्रतिरोधी होने की वजह से कीट हमलों से फ़सल की उपज को होने वाले नुकसान से बचाते हैं। जो जो बहुत सारे ऐसे बीज होते हैं, वो कीट प्रतिरोधी होते हैं और वो कीट हमलों से फ़सल के उपज को होने वाले नुकसान से बचाते हैं। जलवायु अनुकूलन फ़सलें कृषि आगत की उत्पादकता और दक्षता में वृद्धि करती हैं और यहाँ तक कि कार्बन उत्सर्जन शमन भी करती हैं। जलवायु अनुकूलन फ़सलों को अपनाने में चुनौतियाँ कौन कौन सी चुनौतियाँ हैं, अब चलिए हम लोग उसको जानते हैं। पारंपरिक, परंपरागत, माफ़ कीजिएगा, पारंपरिक तरीकों से की जाने वाली जीवन निर्वाह कृषि झारखंड के किसानों के बीच नए जलवायु स्मार्ट कृषि और तौर तरीके के अपनाने अपनाने की गति को कम कर देती है। एक बार और मैं रीड कर देती हूँ, देखिए क्या है ये। जलवायु अनुकूलन फ़सलों को अपनाने में कौन कौन सी चुनौतियाँ हैं। मैंने आपको बताया कि अगर जलवायु अनुकूल फ़सलों को अगर आ, मतलब इस इन फ़सलों की अगर खेती की जाती है तो तो जलवायु पर परिवर्तन जो हो रहे हैं तो उससे जो हानि होती है तो उस हानि को कम किया जा सकता है। लेकिन ये जो जलवायु परिवर्तन अनुकूल जो फ़सलें हैं तो उन फ़सलों को अपनाने में किसानों को कौन कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है या आ, क्या चुनौती है झारखंड में इसको लेकर के, तो इसको हम लोग जाने देखें क्या है। पारंपरिक पारंपरिक तरीके से की जाने वाले जीवन निर्वाह कृषि झारखंड के किसानों के बीच नए जलवायु स्मार्ट कृषि तौर तरीके को अपनाने की गति को कम कर देती है। क्योंकि मैंने आपको बताया कि झारखंड में परंपरागत तरीके से कृषि की जाती है, पर जो बहुत पहले से जो प्रथा या जो तरीके जो विधि को किसान अपनाए अपना रहे हैं जिस विधि से वो खेती कर रहे हैं, उसी विधि को आज भी बहुत सारे किसान जो है वो फॉलो करते हैं। तो नई तकनीक को अपनाने में उनको थोड़ा मुश्किल आता है। तो इस कारण से ये ये जो गतिविधि होनी चाहिए, जितनी तीव्र की जिस तरीके से जलवायु परिवर्तन हो रहा है, उसी के अनुसार फ़सल को बोया जाए। तो ऐसे वो तकनीक, वो नए तकनीक सीख नहीं पाते हैं और जिस कारण से ये जो विधि है, ये उतनी गति नहीं पकड़ पाती है जितनी होनी चाहिए। अब जानेंगे हम लोग नेक्स्ट कि फ़सल प्रतिरूप को तत्काल परिवर्तित करने के लिए कृषि वैज्ञानिकों, नीति निर्माताओं और किसानों के बीच ज्ञान अंतराल बहुत व्यापक है। तो अगर ऐसे फ़सल प्रतिरूप को तत्काल और तत्, को तत्काल परिवर्तित करने के जैसे तुरंत बदलाव आ जाए तो ऐसा संभव नहीं हो पाता है कि और किसानों में और कृषि वैज्ञानिक और नीति निर्माता इन सभी के बीच में एक गैप है। बहुत बार ऐसा होता है कि जो कृषि वैज्ञानिक हैं वो सुझाव अगर देते हैं तो जो नीति निर्माण करने वाले हैं वो उसको समझ नहीं पाते हैं और उस तरीके से वो योजना बना नहीं पाते हैं। और किसानों तक ये योजना या इस तरीके के लाभ या इन तकनीक के बारे में उनको पता नहीं चल पाता है। तो जिस कारण से ये ये भी बहुत बड़ी चुनौती है कि इस तरीके से विधि जो है, नई तकनीक जो है, जो जलवायु परिवर्तन के अनुकूल है तो उसको अपना नहीं पाते हैं किसान। अब फ़सल विविधीकरण के लिए किसानों को निर्देशित करना और उनका मार्गदर्शन करने के लिए समय अनुकूल संस्थागत पहल का अभाव। फिर है किसानों को जलवायु अनुकूल फ़सलों को अपनाने हेतु प्रेरित करने में अनुसंधान और शैक्षणिक हस्तक्षेप का भी अभाव है। किसानों को जलवायु के अनुकूल फ़सलों को अपनाने के लिए और उनको प्रेरित करने के लिए जो अनुसंधान होने चाहिए, वैसे शैक्षणिक हस्तक्षेप हो मतलब उनको शिक्षित किया जाना चाहिए, उनको जागरूक किया जाना चाहिए किसानों को कि आप इस तरीके के तकनीक को अपनाइए। तो इन सारी चीज़ों का अभाव है, उनको जा, वो जागरूक नहीं हो पाते हैं, वो उनको उस तरीके से उन विधि के उन उन विधि को शिक्ष, उन विधि में उनको शिक्षित नहीं किया जा जा पाता है। तो ये एक मुश्किल पैदा करता है। अब हम उन निष्कर्ष को देखते हैं। झारखंड में वैकल्पिक अनाज के उत्पादन को बढ़ावा देने से पोषण सुधार, पानी की बचत और कृषि के लिए ऊर्जा की मांग में कमी तथा इससे होने वाले ग्रीन हाउस गैस गैस उत्सर्जन में कमी जैसे लाभ प्राप्त हो सके। जलवायु परिवर्तन और उनके जोखिम निवारण के लिए किसानों को शिक्षित करने तथा कृषि विज्ञान केंद्रों और अन्य प्रमुख संगठनों को अलग से अधिकतम फंड प्रदान करने की तत्काल आवश्यकता है तथा इस समस्या से निपटने के लिए अधिक व्यापक रणनीति विकसित करने की भी आवश्यकता है। देखिए, इस बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है ना कि जो किसान है उनको जागरूक किया जाए, उनको शिक्षित किया जाए, उनको नई तकनीक के बारे में बताया जाए। उनको ये बताया जाए कि अगर किसी वर्ष बारिश अगर नहीं होती है तो वो किस तरीके से फ़सल बोएँगे या कौन सी फ़सल बोएँगे जिससे उनको लाभ मिल जाएगा। इन सारी चीज़ों से उनको अवेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा। धन्यवाद।